हमारा फोकस रहेगा Bharatpur Riyasat पर कि भरतपुर एक रियासत कैसे बनी, इस क्षेत्र के जो जाट थे, जाटों के साथ और भी जो जातियां थी, उन्होंने धर्म के लिए कैसे अपने प्राणों का बलिदान किया। औरंगजेब के ये कहने पर भी Gokula Jat को कि तुम इस्लाम स्वीकार कर लो, तुमको छोड़ दिया जाएगा, लेकिन उन्होंने प्राणों का बलिदान करना ज़्यादा उचित समझा बजाय इसके कि अपना धर्म छोड़ना। पहले मैं मुगल शासक औरंगजेब के शासनकाल के कुछ सोर्सेज आपके समक्ष रख देता हूं ताकि मन में कोई संशय या शंका ना रहे, क्योंकि कई बार कमेंट सेक्शन में ये देखने को मिलता है कि औरंगजेब की जो धार्मिक नीतियां थी वो कट्टर नहीं थी। तो पहले मैं वो एक सोर्स रख देता हूं, उसके बाद फिर मैं Gokula Jat पर आता हूं, राजाराम जाट पर आता हूं और महाराजा सूरजमल और उनसे आगे तक हम चलेंगे। मुगल शासक औरंगजेब के शासनकाल का प्रमाणिक स्रोत है मासिर ए आलमगीर। औरंगजेब के जो लास्ट सेक्रेटरी थे, सचिव थे, इनायतुल्ला खां, उन्होंने उसको कंपाइल करवाया था। मुंशी का एक काम करते थे एक व्यक्ति, साकी मुस्तैद खां। तो इनायतुल्ला खां ने साकी मुस्तैद खां को यह कहा कि बादशाह के शासनकाल की जो भी गतिविधियां हैं उनको आप कंपाइल करिए। और औरंगजेब की जब मृत्यु हुई तो मृत्यु के बाद तीन साल, लगभग तीन साल बाद ये कंप्लीट हुआ। ये वाली जो किताब है मासिर आलमगिरी, ये कंप्लीट हुई थी। तो उसमें हमको औरंगजेब के शासनकाल के जो प्रमाणिक जानकारियां हैं वो वहां से प्राप्त हो जाती हैं। पेज नंबर साठ से ये जानकारी मिलती है कि 27 जनवरी 1670 ईस्वी को मुगल शासक औरंगजेब ने एक फरमान जारी किया। वो फरमान था मथुरा में जो केशव राव जी का मन, जो मंदिर था उस मंदिर को तोड़ने का। जैसा जिस रूप में लिखा हुआ है वैसा ही बताता हूं, जो किताब में लगा हुआ है उसके कुछ पेजेस भी मैं लगा दूंगा ताकि आप वो देख सकें, और अगर फिर भी आप पढ़ना चाहें तो नेट पे सर्च करना मासिर आलमगिरी और आप उसको बुक को जो भी मैं पेज नंबर बताऊं उसको रीड कर लेना। वहां पर जैसा लिखा हुआ है कि 27 जनवरी 1670 ईस्वी को केशव राय पाट केशव राय के मंदिर को तोड़ने का आदेश जारी किया। हमारे सैनिकों के कठिन परिश्रम ने मूर्खों के इस मंदिर को गिरा दिया, इस बुनियाद को ढहा दिया और इसके स्थान पर बहुत बड़ी धनराशि खर्च करके एक मस्जिद का निर्माण कराया गया।
आगे वहीं से ये जानकारी भी मिलती है कि वहां से कुछ मूर्तियां भी प्राप्त हुई थी, छोटी बड़ी बहुत सारी मूर्तियां मिली थी जो सोने चांदी और अन्य आभूषणों से सजी हुई थी। उन मूर्तियों को आगरा लाया गया और जैसा लिखा हुआ है कि आगरा में कोई मस्जिद है, अभी है यानी उस समय की बात, मस्जिद थी बेगम साहिब मस्जिद, उसकी सीढ़ियों के तले उनको दबाया गया ताकि बार बार उन पर चढ़ा जा सके। आगे वहीं से ये जानकारी मिलती है कि इस मंदिर का निर्माण मूर्खों के, मतलब ऐसा लिखा, मूर्खों के इस मंदिर का निर्माण एक मूर्ख राजा वीर सिंह देव बुंदेला के द्वारा कराया गया था। वीर सिंह देव बुंदेला, जैसा उसमें लिखा हुआ है कि मुगल बादशाह जहांगीर का बहुत क्लोज हो गया था। अबुल फजल की हत्या करने के कारण जहांगीर उस पर प्रसन्न था, बादशाह प्रसन्न था और बादशाह ने अनुमति दे दी थी वीर सिंह देव बुंदेला को कि आप ऐसा कोई मंदिर का निर्माण करा लो। और फिर बुंदेला ने 33 लाख की रकम खर्च करके उस मंदिर का निर्माण करवाया था। उसी के बारे में ये जानकारी वहां दी हुई है पेज नंबर 60 पर। और भी हैं जानकारियां दी हुई हैं, तो संक्षिप्त में बताते हुए फिर मैं हमारे मुख्य विषय की तरफ आऊंगा, ताकि मन में ये संशय ना रहे कि जाटों ने जब आंदोलन किया यहाँ पर, या ज़्यादा कहें तो विद्रोह किया, मुगल बादशाह औरंगजेब की इन धार्मिक कट्टर नीतियों का जब विरोध किया, तब ये मन में स्पष्ट रहे कि हाँ ये बातें वेरीफाई हुई हैं मुगल शासक औरंगजेब के शासनकाल की, जो उसकी मृत्यु के बाद जो किताब लिखी गई थी 3-4 साल बाद ही, वहाँ से। तो इसी किताब का पेज नंबर 108, वहाँ से जानकारी मिलती है कि खान जहां बहादुर, जो औरंगजेब का व्यक्ति था, औरंगजेब का सैनिक था, जोधपुर से आया था और जोधपुर से अपने साथ में कुछ मूर्तियां भी लेकर आया था। और फिर कोर्ट यार्ड में जब पहुंचा, मतलब बादशाह का दरबार लगा हुआ था, तो बादशाह ने प्रशंसा की उसकी और ये कहा कि कुछ मूर्तियां यहाँ रख दो और बाकी जो हैं वो जामा मस्जिद में पहुंचा दो उसकी सीढ़ियों के नीचे दबाने के लिए। इसी प्रकार की जानकारी पेज नंबर 116, 117 से भी मिलती है। वहां से जानकारी मिलती है कि 24 जनवरी को मुगल शासक औरंगजेब ने उदय सागर जो झील है उदयपुर की, महाराणा उदय सिंह ने जो बनवाई थी महाराणा प्रताप के पिता ने, तो उस उदय सागर झील के पास में जो तीन मंदिर थे, 24 जनवरी 1680 की बात है, उन तीन मंदिरों को तुड़वाया। फिर 29 जनवरी 1680 ईस्वी को बादशाह ने उदयपुर के 172 मंदिरों को तोड़ा। फिर आगे जानकारी है कि 22 फरवरी 1680 को बादशाह ने चित्तौड़ के तिरसठ मंदिरों को तोड़ा। मैं खुद भी वैसे चित्तौड़ जाकर आया था।
मुझे सौभाग्य मिला वहाँ जाने का, महाराणा प्रताप की भूमि पर जाने का। हालांकि चित्तौड़ महाराणा प्रताप की राजधानी नहीं रहा कभी भी, क्योंकि जब उनको शासन मिला था 28 फरवरी सोलह सौ बहत्तर ईस्वी को, सॉरी 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी को जब उनका राज्याभिषेक हुआ था, तो उस समय मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह की जब मृत्यु हुई थी 28 फरवरी को, उसी दिन उनका राज्याभिषेक हुआ था। तो चित्तौड़ उस समय मेवाड़ के हाथ से जा चुका था, मुगलों के अधिकार में था। और महाराणा प्रताप 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी को जब उनकी मृत्यु हुई थी, तो उससे पहले चित्तौड़ और मांडलगढ़ को छोड़कर शेष मेवाड़ पर उन्होंने अपना पूरा अधिकार कर लिया था वापस। चित्तौड़ में मैं जाकर आया, वहां मैंने देखा मूर्तियों को वास्तव में खंडित किया हुआ है और जो महिलाओं की मूर्तियां हैं उनके शरीर के विशेष अंगों को तोड़ा हुआ है टारगेट करते हुए। तो उसी की जानकारी मिली है कि तिरसठ वहां के मंदिरों को तोड़ा। और इसके अलावा अगस्त सोलह सौ अस्सी के लगभग की बात वहां लिखी हुई है, एग्जैक्ट सन मुझे ध्यान नहीं कौन सा लिखा हुआ है उसमें, अभी रिकॉल नहीं हो रहा। तो अबू तुरब, औरंगजेब का जो एक सिपाही था, अबू तुरब के द्वारा आमेर के मंदिरों को तोड़ने के लिए भेजा गया और 10 अगस्त को जब वो वापस पहुंचा, 10 अगस्त 1680 के लगभग की बात है, तो जब वो पहुंचा बादशाह के दरबार में तो उसने जानकारी दी बादशाह को कि मैं वहां के छियासठ मंदिरों को तोड़कर आया हूं। तो ये बात तो स्पष्ट है मुगल शासक औरंग औरंगजेब के शासनकाल के ये जो प्रमाणिक स्रोत हैं इनसे कि मंदिरों को तोड़ा गया था। अब आते हैं विषय को और आगे बढ़ाते हैं। सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में, 1669 में मुगल शासक औरंगजेब ने मंदिरों और मूर्तियों को तोड़ने के शाही फरमान जारी किए थे 1669 में, और 1679 में जजिया टैक्स वापस से लगा दिया था। जजिया टैक्स लगाने का एक रीजन हमको यह भी समझ में आता है कि दक्खन में छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध, मराठों के विरुद्ध औरंगजेब जो सैन्य अभियान चला रहा था उसके कारण बहुत ज़्यादा आर्थिक मोर्चे पर नुकसान हो रहा था और उसकी भरपाई करने के लिए प्लस अपनी कट्टर धार्मिक नीतियों के कारण औरंगजेब के द्वारा इस प्रकार का ये जजिया टैक्स वापस लगा दिया गया था, जिसको मुगल शासक अकबर ने पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हटा दिया था। 1669 पर आओ, सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में जब मुगल शासक औरंगजेब ने मंदिरों और मूर्तियों को तोड़ने का शाही फरमान जारी किया तो आगरा, मथुरा, भरतपुर इस क्षेत्र के ये जो जाट थे इन्होंने विरोध किया। किसान थे तो एक तो किसानों का वैसे भी शोषण हो रहा था, कभी कम होता था कभी ज्यादा शोषण होता था, ये बात तो स्पष्ट है, शोषण होता था। और केवल मुगल काल में ही ऐसा नहीं देखा गया, रियासतों में भी अगर हम देखते हैं तो किसानों का आगे चलकर बहुत अधिक शोषण होने लगा था, उसकी वजह से किसानों के आंदोलन भी हुए थे कई जगह। तो यहाँ के जो किसान हैं, आर्थिक शोषण प्लस मुख्य रूप से धार्मिक शोषण के कारण संगठित हुए। तिलपत के एक जमींदार थे Gokula Jat.
उन्होंने आसपास के लोगों को संगठित किया औरंगजेब की धार्मिक, कट्टर धार्मिक नीतियों के विरुद्ध, और युद्ध किया 1669 में। औरंगजेब के द्वारा तिलपत Gokula Jat को पकड़ लिया गया और पकड़कर बाद में नृशंस हत्या कर दी गई। जब Gokula Jat की हत्या की गई तो Gokula Jat को भी इसी प्रकार के ऑफर दिए गए थे जिस प्रकार से छत्रपति संभाजी महाराज को ऑफर दिया गया था। छत्रपति संभाजी महाराज से कहा गया था कि इस्लाम स्वीकार करो या मरने को तैयार रहो। सर जदुनाथ सरकार की मैं किताब पढ़ रहा था, शिवाजी एंड हिज टाइम्स, उसको जब पढ़ते हैं तो ऐसे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि कैसे उस व्यक्ति ने कितनी पीड़ा को सहा होगा। संभाजी महाराज ने एक एक उंगलियां काटी गई, नाखून उखाड़े गए पहले, फिर उंगलियां काटी गई। इसके अलावा जलती हुई गर्म रॉड सलाखें आंखों में डाल दी गई। और जब अंततः वो जब भी नहीं माने कि मैं अपना धर्म नहीं छोड़ूंगा, तो उनकी गर्दन काटी गई, सिर में भूसा भरा गया, मतलब बहुत नृशंस हत्या की गई थी। तो उसी प्रकार की हत्या Gokula Jat की भी की गई थी। मैंने जाट समुदाय के ही कुछ लोगों से बात की थी, मेरे मित्र हैं और मिलने वाले हैं। उन्होंने बताया कि एक फंवारा चौक है कोई, जहां सिकंदरा के पास में अकबर की अस्थियों, अकबर के शव को दबाया गया था, दफनाया गया था। तो फंवारा चौक का नाम उन्होंने ये बताया, हो सकता है उसका कारण ये रहा हो कि वहां फंवारे हैं उसकी वजह से फंवारा चौक कहा गया, लेकिन उन्होंने ये बताया है कि Gokula Jat के कंधे पर कुल्हाड़ी से वार किया गया, दोनों कंधे उतार दिए गए और यहां पास में वार किया तो खून की पिचकारी ऐसे निकली जैसे कोई फंवारा फूट पड़ो, उसके कारण उसको फंवारा चौक कहा गया। उनकी भी एक एक उंगलियां काटी गई, उंगलियां काटने से पहले नाखूनों को उखाड़ा गया, गर्म सलाखों को आंखों में दागा गया और फिर Gokula Jat की हत्या की गई इस प्रकार से। लेकिन Gokula Jat ने अपना धर्म छोड़ने की बजाय मृत्यु को गले लगाना ज्यादा उचित समझा कि आप कुछ भी कर लो, धर्म नहीं छोड़ा जाएगा, धर्म नहीं छोड़ सकता। Gokula Jat तो चले गए, लेकिन उन्होंने उस क्षेत्र के जो लोग थे, मुख्यतः जो जाट थे, उनको संगठित कर दिया। और इसका परिणाम हम ये देखते हैं कि जो जाट जमींदार थे भज्जा सिंह, उनके बेटे थे राजा राम जाट, उन्होंने सोलह सौ सतासी अठासी ईस्वी में सिकंदरा पर अटैक किया, जहां पर मुगल शासक अकबर की अस्थियां थी, शव को दफनाया गया था तो जमीन के नीचे जो अस्थियां थी। अब कुछ लोग ये तर्क करते हैं, हो सकता है बाद में भी ये करें, कि मुगल शासक अकबर की मृत्यु 1605 ईस्वी में हो गई थी और अब आप समय बता रहे हैं 1688, तो इतने समय तक तो हड्डियां बचेंगी नहीं। हड्डियां तो बहुत पुरानी पुरानी भी मिलती हैं जब हम खुदाई करते हैं ज़मीन के नीचे। हालांकि ये बोलने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन कुछ लोग अगर कमेंट करें तो मैं पहले ही स्पष्टीकरण दे दूं कि हड्डियां जो हैं वो हजारों साल पुरानी भी मिल जाती हैं ज़मीन के नीचे। तो राजा राम जाट ने सिकंदरा में जो अकबर का मकबरा था उसको खुदवाया और उन हड्डियों को बाहर निकाला और उनका हिंदू रीति रिवाज के साथ में अंतिम संस्कार कर दिया। मतलब मुगल शासक औरंगजेब को यह मैसेज देने के लिए कि अगर आप क्रूरता दिखाओगे तो हम इस प्रकार से करेंगे। अब औरंगजेब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि औरंगजेब की नाक के नीचे कोई व्यक्ति इस प्रकार से कर रहा है, सिकंदरा पे हमला किया और वहां जितने भी सोने चांदी के जो भी पतरे वगैरह लगे हुए थे सबको उखाड़ लिया। चलो वो तो कोई नहीं, मुगल शासक अकबर की हड्डियों को निकाला और उनको जला दिया कि साहब इसका प्रॉपर अंतिम संस्कार नहीं हुआ तो हम इसका प्रॉपर अंतिम संस्कार कर रहे हैं। राजा राम जाट को भी पकड़ लिया गया और पकड़कर राजा राम जाट की भी हत्या कर दी गई। तो ये शुरुआती दौर था। अब इसके बाद हालांकि जाट संगठित हो चुके थे, पहले से शक्तिशाली भी हो चुके थे। आप पूछेंगे शक्तिशाली कैसे? पैसे से। उस क्षेत्र में ये आगरा, दिल्ली, मथुरा, इधर जो भी मुगलों का रसद जाता था या खजाना जाता था उस पर यह धावा बोल दिया करते थे और यह पैसा इकट्ठा होता चला गया। आगे चलकर हम देखते हैं कि चूड़ामन जाट जो थे, भाई एक मैंने बताया भज्जा सिंह, भज्जा सिंह के बेटे थे राजाराम, भज्जा सिंह के एक भाई थे बृजराज, उनके जो बेटे थे वो चूड़ामन जाट, भाव सिंह। तो मैं चूड़ामन जाट की बात कर रहा हूं। चूड़ामन जाट ने धावे मारने शुरू किए रसद सामग्री पर, उनके खजाने पर, और जो उधर से कोई व्यापारी जाते थे उन पर अच्छा पैसा इकट्ठा किया और उस पैसे से आसपास के क्षेत्रों में छोटी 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 गढ़ी बनानी शुरू की। गढ़ का मतलब दुर्ग, बड़ा विशाल, और गढ़ी का मतलब ये हो गया छोटी छोटी गढ़ियां। इनकी इंपॉर्टेंस होती थी कि आपके वहां सैनिक रहेंगे, वॉच करेंगे और आप मैसेज भिजवाओ तो अटैक भी कर देंगे। इसके अलावा चूड़ामन जाट ने एक गढ़ का निर्माण भी करा दिया थूण में। थूण जो वर्तमान भरतपुर में आता है, वहां पर एक गढ़ का निर्माण भी करवा दिया। अब जब जाट इस क्षेत्र में संगठित हो रहे थे तो एक तो मुगल साम्राज्य की चिंता बढ़ी। चूड़ामन जाट का शासनकाल बताता हूं, हालांकि वो शासक नहीं थे, उनका जो समय रहा वो समय बताता हूं 1688 से और 1722 ईस्वी तक का।
तो 1688 की अगर हम बात करें तो इसका मतलब मुगल शासक औरंगजेब के समय ही चूड़ामन जाट ने जाटों को संगठित करना शुरू कर दिया था और 1722 ईस्वी तक वो रहे। 1722 में उनकी मृत्यु हुई, तो इतने समय में उन्होंने काफी मुगल शासक भी देखे। औरंगजेब 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई थी, तो एक तो औरंगजेब, इसके अलावा बहादुर शाह प्रथम, जहांदर शाह तीसरा, इसके अलावा फर्रुख शियर, रफीउद्दरजात, रफीउद्दौला, मोहम्मद शाह रंगीला। तो सात मुगल बादशाहों को उन्होंने देखा चूड़ामन जाट ने। तो जब वो धावे मारने शुरू किए 1713 ईस्वी के बाद में, मतलब इस समय औरंगजेब की मृत्यु हो चुकी थी, बहादुर शाह प्रथम की मृत्यु हो चुकी थी, जहांदर शाह की मृत्यु हो चुकी थी, इस समय शासक थे फर्रुख शियर। फर्रुख शियर की चिंता बढ़ी और साथ ही साथ चिंता बढ़ रही थी जयपुर रियासत वालों की भी। उस समय जयपुर शहर नहीं बसा था, राजधानी आमेर थी, जयपुर बाद में बसा 18 नवंबर 1727 को। फर्रुख शियर को यह लगा कि जयपुर के शासक, मतलब आमेर के शासक सवाई जयसिंह को जाटों का दमन करने के लिए भेजना ज्यादा उचित होगा, क्योंकि सवाई जयसिंह इसमें पर्सनल इंटरेस्ट भी लेंगे। क्यों इंटरेस्ट लेंगे? कि अगर जाट ज्यादा संगठित होते हैं तो आने वाले समय में जयपुर रियासत को भी दिक्कत हो सकती है। भाई साम्राज्यवाद तो होता ही था, धार्मिक नीतियां आर्थिक नीतियां अपनी जगह हैं, साम्राज्यवाद भी होता था। सवाई जयसिंह जो इस समय मालवा के सूबेदार थे, मैं बात कर रहा हूं 1715 ईस्वी की। हालांकि 1713 ईस्वी में सवाई जयसिंह को मालवा की सूबेदारी दी गई, बाद में 1730 में भी उनको सूबेदार बनाया था, वो छोड़कर आ गए थे। 1730 में, 29-30 में फिर से बनाया था और 1732 में भी सवाई जयसिंह को मालवा की सूबेदारी दी गई थी। मैं बात कर रहा हूं 1715 ईस्वी की। फर्रुख शियर ने आमेर के शासक सवाई जयसिंह को भरतपुर के जो चूड़ामन जाट थे, ये लोग सिनसिनवारी जाट कहलाए। भरतपुर में एक गांव है सिनसिनवार, तो वहां के जाट हैं, उसी के कारण इनको सिनसिनवारी जाट कहा गया। तो सवाई जयसिंह को इनके विद्रोह का दमन करने के लिए भेजा कि आप जाओ। सवाई जयसिंह बहुत लंबे टाइम तक वहां पर रहे भरतपुर में, और प्रथम अभियान में जब सवाई जयसिंह को सफलता नहीं मिल रही थी, हालांकि बाद में सवाई जयसिंह ने 1722 में जाटों के विद्रोह का दमन किया था, एक पक्ष को अपनी ओर मिलाकर, मैं अभी बात करूंगा उसकी, अभी पहले वाले विद्रोह के दमन की बात कर रहा हूं। तो सवाई जयसिंह ने प्रयास तो किया चूड़ामन जाट के विद्रोह को दबाने का, लेकिन उस समय जब सफलता नहीं मिली, संघर्ष चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, तो मुगल शासक फर्रुख शियर के दरबार में एक व्यक्ति था, सैयद अब्दुल्ला खां, जो इलाहाबाद का सूबेदार था, लेकिन अब मुगल शासक फर्रुख शियर का दरबारी था, वजीर था। ये दो भाई थे, सैयद अब्दुल्ला और हुसैन अली। हुसैन अली को तो भेजा हुआ था दक्खन में, दक्खन की तरफ मराठों के पास में, और सैयद अब्दुल्ला जो है ये उत्तर में ही थे। दोनों सैयद बंधु, दोनों तय करते थे कौन बादशाह बनेगा कौन बादशाह नहीं बनेगा। तो सैयद भाई भाई भी प्रभावित थे और आमेर के जो शासक थे ये भी प्रभावित थे। दोनों की मुगल दरबार में चलती थी, इसलिए दोनों आपस में जेलस थे, एक दूसरे से खार खाते थे। सैयद अब्दुल्ला ने ये देखा कि एक काम करते हैं, चूड़ामन जाट को मैं मना लेता हूं। तो सैयद अब्दुल्ला ने अपने व्यक्ति सैयद मुजफ्फर खां को भेजा, बोले तू मना ले चूड़ामन जाट को, जिस शर्तों पे भी माने, और अपने कहने से अगर वो मुगल दरबार में आ जाएगा तो सवाई जयसिंह को नीचा देखना पड़ेगा कि सवाई जयसिंह इतने टाइम से वहां पर हैं जाटों के विद्रोह का दमन करने के लिए, लेकिन अब तक जाटों का विद्रोह नहीं दबा पाए और अपन चूड़ामन जाट को यहां पर ले आएंगे। सैयद मुजफ्फर खान ने मना लिया चूड़ामन जाट को। चूड़ामन जाट फर्रुख शियर के सामने गए। फर्रुख शियर ने कहा कि साहब एक तो ये थूण के किले को तुम नष्ट कर दोगे, क्योंकि किले के कारण क्या दिक्कत भाई, किला अगर बना लिया तो आपके हथियार भी हैं, आपकी सेना भी है उसमें, उसके कारण आप अपनी सेना को दुर्ग में रखते हुए धावा बोल सकते हो और वापस दुर्ग में चले जाओगे तो आप तो सेफ हो। बाहर से कोई सेना आएगी तो उसको संघर्ष करना पड़ रहा है, जैसे सवाई जयसिंह बहुत टाइम से उनके विद्रोह को दबाना चाह रहे हैं लेकिन नहीं दबा पा रहे 1715 से 1718 ईस्वी के बीच में। तो फर्रुख शियर ने यह कहा कि थूण के किले को नष्ट कर दो, बोले ठीक है कर देंगे। और इसके अलावा जो यार ये हमारे लोग जाते हैं इनको लूटा मत करो, देखो धावा मत बोला करो, बोले ठीक है। अब बात यह हो गई कि थूण के किले को नष्ट कर दिया जाएगा, लेकिन जब चूड़ामन जाट वापस पहुंचे 1719 ईस्वी में फर्रुख शियर की कर दी गई हत्या मराठों की हेल्प से, जोधपुर के शासक महाराजा अजीत सिंह की हेल्प से और सैयद भाइयों ने। जब फर्रुख शियर की हत्या कर दी, बहुत बुरे तरीके से मारा था उसको, वो मुगलिया हरम में था, अपनी औरतों के साथ में था, वहां अंदर जल्लाद गए, वो महिलाओं के जो कपड़े होते हैं उनमें जाकर छुप गया था, वहां से निकाला, पगड़ी उसकी गिर गई थी, उसको घसीटते हुए बाहर लाए, नंगे सिर नंगे पैर था। और दिल्ली में जो त्रिपोलिया अभी गेट है, वहां पहले जेल थी, उसमें ले जाकर बंद कर दिया गया और फर्रुख शियर की आंखें फोड़ी गई पहले, मतलब वैसे ही तड़पा कर मारा गया जैसे फर्रुख शियर ने बंदा सिंह बहादुर को मारा था, कि उसके शरीर की एक एक बोटी निकाली गई।
और बंदा सिंह बहादुर के सामने उसी के बेटे का कलेजा निकाला गया और बंदा सिंह बहादुर के मुंह में जैसे ठूंसा गया, इसीलिए तो कहते हैं उसको घृणित कायर। तो उसको भी बहुत बुरे तरीके से मारा गया फर्रुख शियर को। अब फर्रुख शियर की जब हत्या हो गई, उस पर मैं नहीं जाऊंगा अभी, एक अलग से वीडियो है उस पर। तो फर्रुख शियर की हत्या होने के बाद चूड़ामन जाट ने कहा, बोले कोई शर्त वर्त कुछ नहीं मानी थी, कोई थूण के किले को नष्ट नहीं करेंगे, आई गई सब बराबर। अगला मुगल बादशाह बना मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला के समय भी अब उधर से जितने भी इनके व्यापारी निकलते, मुगल मुगलों का जो सामान निकलता, जो इनकी रसद सामग्री निकलती, पैसा निकलता, जो भी, उस पर चूड़ामन जाट दावा बोल देते, लूट लिया करते। तो अब 1722 में फिर से जयपुर के शासक, मतलब आमेर के शासक सवाई जयसिंह को भेजा गया और इस बार सवाई जयसिंह को सफलता मिल गई। क्यों सफलता मिली, थोड़ा सा ध्यान देना। चूड़ामन जाट पहले विरोध कर रहे थे। चूड़ामन जाट के एक भाई थे भाव सिंह। चूड़ामन जाट के बेटे का नाम था मोहक्कम सिंह। तो चूड़ामन जाट, इनके बेटे मोहक्कम सिंह, चूड़ामन जाट के भाई भाव सिंह, इनके बेटे बदन सिंह। तो आप ध्यान करना, फोकस बदन सिंह पर और मोहक्कम सिंह पर। मोहक्कम सिंह कौन? चूड़ामन जाट के बेटे। चूड़ामन जाट की 1722 में मृत्यु हो गई, 1721-22 में। तो अब वहां के जो शासक हैं, थूण के थूण के किले के जो शासक हैं वो है मोहक्कम सिंह। और मोहक्कम सिंह के जो चचेरे भाई हैं बदन सिंह जाट, उनको पहले जेल में बंद किया हुआ था, लेकिन मोहक्कम सिंह ने बाद में बाकी लोगों के कहने पर बदन सिंह को छोड़ दिया। सवाई जयसिंह जब वहां पर मोहक्कम सिंह के विद्रोह का दमन करने पहुंचे तो बदन सिंह को अपनी ओर मिलाया, बदन सिंह ने साथ दिया। मोहक्कम सिंह ने जोधपुर के जो शासक थे महाराजा अजीत सिंह, उनसे हेल्प मांगी 3 लाख रुपए के बदले। महाराजा अजीत सिंह ने अपनी सेना भेजी विजयराज भंडारी को देकर, लेकिन वो सेना पहुंचती उससे पहले ही सवाई जयसिंह अपना शिकंजा कस चुके थे। नवंबर 1722 को मोहकम सिंह को थूण के किले में आग लगाकर वहां से भागना पड़ा और सवाई जयसिंह का थूण के किले पर अधिकार हो गया। थूण के किले को सवाई जयसिंह ने तुड़वा दिया और बदन सिंह को डीग की जागीर देकर, ब्रिजराज की उपाधि देकर वहां पर जाटों का नेता बना दिया। तो आरंभ में जो भरतपुर के जाट थे वो जयपुर के कच्छावा शासकों के सामंत थे, वहां शासक बना दिया, मतलब सामंत बना लिया अपना। और मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला से भी इस बात को मान्यता दिलवा दी, नकारा दिलवा दिया उनको। और साथ ही साथ सवाई जयसिंह ने जब ये जाटों के वहां पर मोहकम सिंह के विद्रोह का दमन किया तो मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला ने सवाई जयसिंह को राज राजेश्वर की उपाधि दी। मतलब आप राजा बनाकर आए हो किसी को, तो ध्यान रखना, ये कई बार पूछा जाता है कि राज राजेश्वर की उपाधि सवाई जयसिंह को किसने दी थी, मोहम्मद शाह रंगीला ने। क्यों दी थी? जाटों के <coughs> सॉरी जाटों के विद्रोह का दमन करने के लिए। और ये जो उपाधि है सवाई, ये किसने दी थी? ये औरंगजेब ने दी थी, जब वो अपने पिता के सामने, पिता के साथ में, बिशन सिंह के साथ में मुगल दरबार में गए थे। और मुगल शासक औरंगजेब ने जब सवाई जयसिंह से बात की तो बात करने पर उन्होंने कहा कि ये वाला जो जयसिंह है पिछले वाले जयसिंह से, मतलब जो मिर्जा जयसिंह थे, जो छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध दक्खन में भेजे गए थे, जिन्होंने पुरंदर की संधि कराई थी 11 जून 1665 को, तो औरंगजेब ने कहा कि ये वाले जो जयसिंह हैं ये पुराने वाले जयसिंह से सवाया है। सवाया का मतलब वो अगर 100 परसेंट थे तो ये 125 परसेंट है, तो वो उपाधि औरंगजेब के द्वारा दी गई थी सवाई जयसिंह को। हालांकि जयसिंह का नाम विजय सिंह था, लेकिन बाद में इनका नाम जयसिंह रखा गया और इनके भाई का नाम विजय सिंह रख दिया गया। तो इतनी बात क्लियर। अब बदन सिंह जब वहां के शासक बने तो बदन बदन सिंह ने कुछ किलों का निर्माण करवाया। अब देखो जाट संगठित होने शुरू हो गए और जो एक पीक पॉइंट आएगा वो मेरे अनुसार अगर आप पूछें तो जाटों में अब तक जो सबसे प्रतापी शासक हुए हैं वो हुए महाराजा सूरजमल। भले ही आप सैन्य मोर्चे पर ले लो, भले ही आप आर्थिक मोर्चे पर ले लो, मैं फैक्ट के साथ में बात करूंगा ताकि आपको भी ये लगे हाँ वास्तव में महाराजा सूरजमल को जाटों का प्लेटो क्यों कहा जाता है, ये मैं समझाऊंगा आपको। वापस बदन सिंह पर आइए। तो बदन सिंह ने डीग में किले का निर्माण कराया, कुम्हेर में किले का निर्माण कराया, वैर में किले का निर्माण कराया। इनका शासनकाल रहा 1722 से और 1756 ईस्वी तक का। हमारे एक गांव के एक व्यक्ति हैं जो जयपुर में एक जगह है खोले के हनुमान जी, खोले के हनुमान जी के पास में एक कॉलोनी है, बास बदनपुरा उसको बोलते हैं। बास अलग जगह है, बदनपुरा अलग जगह है, लेकिन दोनों को कंबाइंड करके बास बदनपुरा बोलते हैं। जैसे कोट और बहरोड दो अलग अलग जगह है, कोट पुतली अलग है, बहरोड अलग है, लेकिन दोनों को इकट्ठा कोट बहरोड बोलते हैं। तो ऐसे वहां पर वो जो बास बदनपुरा है जिसमें ये बदनपुरा है, जब भरतपुर के शासक जो जयपुर के जयपुर वालों के सामंत थे, जब वो यहां पर आते थे तो उनको ये जगह दी हुई थी, तो उनके नाम पर उसको बदनपुरा के नाम से जाना जाता है। तो वो बदन सिंह वही हैं भरतपुर वाले। महाराजा बदन सिंह ने अपने जीवित रहते ही शासन की बागडोर अपने पुत्र सूरजमल को सौंप दी थी। हालांकि औपचारिक रूप से शासक वही थे। जब 1756 ईस्वी में उनकी मृत्यु हुई तो औपचारिक रूप से उनके जो पुत्र थे सूरजमल, वो अगले शासक बने, अगले महाराजा बने। महाराजा सूरजमल के समय में Bharatpur Riyasat का बहुत उत्थान हुआ। आप एक फिगर पर गौर करना, महाराजा सूरजमल के समय उन्होंने कुछ रिफॉर्म्स किए थे, कृषि कार्यों में सुधार किया था, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स किए थे। इसके अलावा प्रशासनिक पदों पर वो जो नियुक्तियां किया करते थे, अपने चाचा ताऊओं के लड़के की बजाय योग्यता आधारित भर्ती किया करते थे कि अगर आप योग्य हो तो आपको प्रशासनिक पदों पर पहुंचाया जाएगा, वहां बैठाया जाएगा। उनके इन सुधारों की वजह से साथ ही साथ उन्होंने उस समय जो वातावरण उपलब्ध करवाया व्यापारियों को, जब अराजकता का दौर था आगरा में, दिल्ली में, इसके लगते हुए क्षेत्रों में, तो व्यापारी तो वहां जाएगा जहां पर शांति है, वहीं पर वो अपना व्यापार कर सकता है। तो उन्होंने बहुत सारे व्यापारियों को भी आश्रय दिया। उसकी वजह से Bharatpur Riyasat का बहुत आर्थिक उत्थान हुआ। आप इस बात से अंदाजा लगाइए कि उनके समय में भरतपुर का जो रेवेन्यू है वो 1.75 करोड़, मतलब पौने दो करोड़ वहां का रेवेन्यू पहुंच गया था, वहां का आय, वहां की राजस्व आय पहुंच गई थी। अब ऐसे समझ में नहीं आएगा कि पौने दो करोड़ तो साहब, पौने दो करोड़ एक रियासत के लिए कोई बड़ी रकम थोड़ी है, है। आज नहीं होगा पौने दो करोड़, उस समय बड़ी रकम थी। कुछ फिगर आपके सामने रखता हूं। जब राजस्थान का एकीकरण हुआ, सबसे बड़ी चार रियासतें थी, पैसे में भी और जनसंख्या में भी। मैं पैसे की बात करता हूं। जयपुर रियासत पैसे के मामले में सबसे बड़ी थी, इसका रेवेन्यू था दो करोड़ अस्सी लाख रुपए। कब की बात कर रहा हूं, आप तो उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस को दिमाग में फोकस करो कि उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में जयपुर रियासत का रेवेन्यू दो करोड़ अस्सी लाख था। बीकानेर रियासत का जो रेवेन्यू था दो करोड़ उनचालीस लाख था। जोधपुर रियासत का रेवेन्यू था दो करोड़ सोलह लाख रुपए और मेवाड़ रियासत का रेवेन्यू था एक करोड़ तीस लाख रुपए। और इस समय, मतलब जब राजस्थान की रियासतों का एकीकरण हुआ, इस समय Bharatpur Riyasat का जो रेवेन्यू था वो पैंसठ लाख रुपए के आसपास था, एग्जैक्ट था चौसठ लाख अठानवे हजार बीस रुपए। ये कब की बात कर रहा हूं? उन्नीस सौ सतानवे अठानवे की। और महाराजा सूरजमल का शासनकाल कौन सा है? सत्रह सौ छप्पन से और सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक का। उस समय की बात कर रहा हूं। उस समय Bharatpur Riyasat का जो रेवेन्यू पहुंच गया था वो एक करोड़ पिचहत्तर लाख पहुंच गया था। तो अब आप सोचो महाराजा सूरजमल ने कितने रिफॉर्म्स किए होंगे अपने एडमिनिस्ट्रेशन में भी, बाकी फील्ड में भी, जिसकी वजह से उनका जो राजस्व है वो पौने दो करोड़ पर पहुंच गया था। इसके अलावा ध्यान रखना, महाराजा सूरजमल ने सत्रह सौ इकसठ का जो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को, उससे युद्ध में जब मराठे पराजित होकर वापस जा रहे थे तो आम जनता जो थी उन्होंने मराठों को लूटना शुरू कर दिया था।
ऐसे में महाराजा सूरजमल की जो पत्नी थी किशोरी देवी, वो आगे आई और उन्होंने इन भागते हुए मराठाओं को अपने यहाँ पर शरण दी, अनाज के भंडार खोल दिए थे। साथ ही साथ इनको सुरक्षित दक्षिण तक, दक्कन तक वापस पहुंचाने के लिए अपनी सेना भेजी थी। आप देखना अभी भी वहां पर बहुत सारे गांव, महाराष्ट्र में अभी भी बहुत सारे गांव ऐसे बसे हुए हैं जिनके पूर्वज कभी ना कभी भरतपुर के सैनिक की नौकरी किया करते थे, सेना से जुड़े हुए थे। वो लोग वहां छोड़ने के लिए गए तो काफी सेना तो वापस आ गई, लेकिन बहुत सारे सैनिक ऐसे थे जो वहीं पर बस गए अपने परिवार के साथ ही, वहीं पर अपना परिवार वगैरह बसा लिया। आज भी वो लोग वहां पर रहते हैं। तो मराठों की इन्होंने हेल्प की थी। अब सवाल ये आ रहा होगा कि साहब मराठों की, भागते मराठों की हेल्प की तो युद्ध में ही हेल्प कर देते। तो मैंने इस पर एक अलग से वीडियो बनाया है और उसमें आपको ये बताया है कि जब मराठे जा रहे थे पानीपत का युद्ध लड़ने के लिए तो मराठों, मराठा सेना में सैनिकों के साथ साथ और भी बहुत सारे लोग वहां पर चला करते थे, नाचने वाले, गाने वाले, उनके परिवार की महिलाएं। इसके अलावा मराठों के जो हथियार थे वो भी भारी भारी हथियार वो लेकर जा रहे थे। तो महाराजा सूरजमल ने सदाशिवराव भाऊ से ये कहा, भाई मराठों के सेनापति तो विश्वास राव भाऊ थे औपचारिक रूप से, लेकिन प्रैक्टिकली अगर बात करें नेतृत्व जो कर रहे थे वो भाऊ सदाशिव राव कर रहे थे। तो महाराजा सूरजमल ने जब उनको सजेशन दिया उसको मानने को तैयार नहीं थे और उनमें कुछ अनबन हुई, उसके कारण महाराजा सूरजमल ने इस संघर्ष से, जो 1761 का पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर यह अटैक किया था, तीसरा ये अटैक था, सॉरी पांचवा ये अटैक था, तो उसमें महाराजा सूरजमल ने अपने आप को अलग कर दिया था। लेकिन जब मराठों की उन्होंने स्थिति देखी कि आम जनता लूट रही है, उनका शोषण कर रही है, तो उसके कारण महाराजा सूरजमल ने बाकायदा उनको सुरक्षित पहुंचाने के लिए पहले तो यहाँ पर रखा काफी दिनों तक, अनाज के भंडार खोले, उनको भोजन वगैरह कराया, उनका ध्यान रखा, ख्याल रखा, और उनके बाद उसके बाद में अपनी सेना भेजी कि जाओ इनको सुरक्षित छोड़कर वहां तक आओ। इसके अलावा महाराजा सूरजमल के शासनकाल के दौरान ही, शासनकाल से पहले, हालांकि शासनकाल 1756 से 1763 तक का रहा, लेकिन मैंने आपको बताया कि महाराजा सूरजमल के जो पिता थे महाराजा बदन सिंह, ये शायद मैं नहीं बोलाऊंगा, उन, उनके जीवन के अंतिम समय में उनकी आंखों की रोशनी कम होने लग गई थी। तो औपचारिक रूप से वो शासक थे, लेकिन शासन की वास्तविक बागडोर कुंवर सूरजमल ही संभालते थे, मतलब उनके पुत्र सूरजमल ही संभालते थे, और औपचारिक रूप से वो 1756 में शासक बन गए थे। तो महाराजा सूरजमल ने जयपुर रियासत में यहाँ के शासक ईश्वरी सिंह का साथ दिया था जब जयपुर में उत्तराधिकार को लेकर लड़ाइयां हो रही थी। थोड़ा सा बताता हूं। जयपुर के शासक सवाई जयसिंह की 1743 ईस्वी में मृत्यु हो गई। सवाई जयसिंह के महाराजा बदन सिंह के साथ भी बहुत अच्छे संबंध थे। सवाई जयसिंह के महाराजा आ, मतलब जो सूरजमल शासक नहीं बने थे उनके साथ में भी अच्छे संबंध थे। Bharatpur Riyasat का सपोर्ट सवाई जयसिंह को था। 1743 में जब सवाई जयसिंह की मृत्यु हुई तो सवाई जयसिंह ने अपने पुत्र ईश्वरी सिंह को अगला शासक पहले ही घोषित कर दिया था। हालांकि कोई एक समझौता हुआ था, देवारी समझौता 1708 ईस्वी में, मैं उस समझौते में नहीं जाऊंगा। उसके हिसाब से सवाई जयसिंह को अपने पुत्र माधो सिंह को शासक बना था, बनाना था, जो मेवाड़ की राजकुमारी सूर चंद्र कंवर से उत्पन्न हुए थे। लेकिन माधो सिंह की बजाय उन्होंने मारवाड़ की राजकुमारी सूरज कंवर से उत्पन्न पुत्र ईश्वरी सिंह को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। इसके कारण सवाई जयसिंह की जब मृत्यु हुई 1743 में, तो उनके दोनों पुत्रों ईश्वरी सिंह और माधो सिंह के बीच में लड़ाई हो गई। और 1747 और 1748 में दो युद्ध हुए, एक 1747 में, एक 48 में। मई 1747 वाला जो युद्ध हुआ वो हुआ राजमहल का युद्ध। ये जगह अभी टोंक जिले में आती है। राजमहल के उस युद्ध में एक और तो ईश्वरी सिंह, ईश्वरी सिंह का साथ दिया था सूरजमल ने, इसके अलावा मल्हार राव होलकर थे। दूसरा जो पक्ष था, उस दूसरे पक्ष में माधो सिंह, माधो सिंह के साथ में एक तो कोटा वाले शासक थे दुर्जन साल, जो इसलिए साथ दे रहे थे कि साहब मेरे को भी कुछ क्षेत्र दिलाओ, समिधि, नैनवा, करवाड़ ये वाले। और बूंदी के जो पदविहीन शासक थे उम्मेद सिंह, वो माधो सिंह का साथ दे रहे थे, वो भी कि बूंदी से पदविहीन है तो बूंदी का राज्य वापस चाहिए। और कुछ मराठे माधो सिंह के साथ में भी थे। ज्यादा गहराई में जाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि टॉपिक Bharatpur Riyasat की मैं बात कर रहा हूं। तो उस युद्ध में 1747 के राजमहल के युद्ध में और 1748 के बगरू के युद्ध में सूरजमल ने ईश्वरी सिंह का साथ दिया था। इसके अलावा महाराजा सूरजमल के शासनकाल से रिलेटेड ध्यान रखना, 1733 ईस्वी में इन्होंने भरतपुर बसाया, वहां पर एक गढ़ का निर्माण कराया जिसको आज हम लोहागढ़ के नाम से जानते हैं। लोहागढ़ क्यों, तो थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको डिटेल से। <clears throat> भरतपुर के शासक थे रणजीत सिंह। मैं बात कर रहा हूं 1803 से 1806 ईस्वी के बीच की। मैं आपको क्या बता रहा हूं कि जिस भरतपुर में 1733 में महाराजा सूरजमल के द्वारा भरतपुर दुर्ग का निर्माण कराया गया था, इसको लोहागढ़ क्यों कहते हैं? आप जाना कभी वहां पर, लोहागढ़ ये दुर्ग जो बना हुआ है भरतपुर का, इसके चारों तरफ ये खाई सी है जिसमें पानी भरा हुआ रहता है। तो ये एक झील है जिसको मोती झील बोलते हैं, और दो नदियां हैं बाणगंगा और रूपारेल, उनका पानी लाकर एक चैनल के द्वारा, मतलब ये नदियां रूपारेल और बाणगंगा, यहां से पानी निकाला गया। इस लिंक चैनल को बोला गया सुजान गंगा, और इसके चारों तरफ जो पानी भरा गया वो मोती झील बन गई। इस झील को नाम दे दिया मोती झील, जो लोहागढ़ मतलब भरतपुर के उस दुर्ग के चारों तरफ है। तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि इसका नाम लोहागढ़ कैसे पड़ा।
1803 से 1806 ईस्वी की बात कर रहा हूं। उस समय भरतपुर के शासक थे महाराजा रणजीत सिंह, और महाराजा रणजीत सिंह के समय, इस समय 1803 से 6 के बीच में अंग्रेजों और मराठों के बीच में दूसरा अंग्रेज मराठा युद्ध हुआ, जिसको आंग्ल मराठा हम युद्ध कहते हैं या एंग्लो मराठा वॉर कहते हैं। अंग्रेजों और मराठों के बीच में तीन युद्ध हुए थे। एक 1775 से 1782 के बीच में पहला युद्ध, दूसरा 1803 से 1806 में दूसरा युद्ध, तीसरा 1817 में, और फिर इस तीसरे युद्ध के बाद मराठा शक्ति का पतन ही हो गया। अंग्रेजों के द्वारा अंतिम और निर्णायक रूप से मराठा शक्ति का दमन कर दिया गया था। दूसरा ये जो संघर्ष हुआ था 1803 से 1806 के मध्य में, तो मोटी मोटी बात यह है कि उस समय वहां के जो पेशवा थे मराठों के, भाई थोड़ा सा ध्यान देना, मराठों का जो शासन चलता था <clears throat> जब पेशवाओं के हाथों में सत्ता चली गई थी 1750 में सांगोला की जो संधि हुई थी, बालाजी बाजीराव ने वो संधि की थी राजाराम सेकंड से, छत्रपति राजाराम सेकंड के साथ में। तो मुख्य शक्ति पेशवा थे। पेशवा जो बैठते थे वो पुणे में बैठा करते थे, तो वहां पर पेशवा बैठते थे। इसके अलावा अलग अलग जो मराठा शक्तियां थी, जैसे ग्वालियर में आपके सिंधी आपके सिंधिया हो गए, बड़ौदा में आपके गायकवाड़ हो गए, इसके अलावा इंदौर में आपके होलकर हो गए। लेकिन सेंटर जो हुआ करता था वो आपका पुणे में हुआ करता था, जहां पर पेशवा के नेतृत्व में ये सब युद्ध लड़ा करते थे। तो जो पेशवा थे बाजीराव सेकंड, उन्होंने इस युद्ध का कारण बता रहा हूं, एक मोटा मोटा आउटलाइन दे रहा हूं आपको। उन्होंने अंग्रेजों के साथ में संधि कर ली थी। संधि क्यों करी थी? क्योंकि पेशवा और सिंधिया आपस में मिल गए थे। दौलतराव सिंधिया थे जो कहां के थे? ग्वालियर के, आपके, हाँ ग्वालियर के, और पेशवा बाजीराव सेकंड, ये दोनों मिल गए, सिंधिया और पेशवा मिल गए। होलकर जो थे इंदौर वाले, यशवंतराव होलकर या जसवंतराव होलकर, उनके भाई को मरवा दिया था पेशवा और सिंधिया ने मिलकर। तो जसवंतराव होलकर ने पेशवा बाजीराव सेकंड को गद्दी से हटा दिया और उनकी जगह अमृत राव को अगला पेशवा बना दिया। कुछ जगह विनायक राव देखने को मिलता है। अब बाजीराव सेकंड को जब पेशवा की गद्दी से हटाया तो ये पहुंचे अंग्रेजों के पास में, अंग्रेजों से सहायता मांगी, अंग्रेजों ने सहायता की और अमृत राव को गद्दी से हटाकर वापस से बाजीराव सेकंड को फिर से गद्दी पर बैठा दिया और बाजीराव सेकंड के साथ में संधि कर ली। और संधि ये की कि आज से तुम्हारी विदेश नीति और रक्षा नीति हम तय करेंगे। मतलब यह है कि कोई तुम पर अटैक करेगा तो हम तय करेंगे, हमारी सेना लड़ेगी, उसके बदले हमारी सेना यहां पर रहेगी, उसका खर्चा उठाना पड़ेगा और पैसा देना पड़ेगा। विदेश नीति का मतलब एक रियासत दूसरी रियासत से क्या बात करेगी, ये भी अब अंग्रेज तय करेंगे। अब इसके कारण बाकी जो मराठा थे, जैसे सिंधिया हो गए, होलकर हो गए, आपके गायकवाड़ हो गए। अब इनको जब पेशवा से कभी मिलना है तो वहां पर एक अंग्रेज रेजिडेंट की नियुक्ति हो गई। अब पुणे में अंग्रेज रेजिडेंट से पूछ के मिलना पड़ता। ये परेशान, बोले यार ये किसको बैठा रखा है यहां पे। तो उसके कारण अब मराठे फिर से संगठित हुए और मराठों ने अंग्रेजों के विरुद्ध ये युद्ध छेड़ दिया। तो ये इसका कारण था जो आंग्ल मराठा दूसरा जो युद्ध हुआ था 1803 से 1806 के बीच में। तो इस दूसरे युद्ध में अंग्रेजों ने तीनों शक्तियों को, मतलब सिंधिया को, गायकवाड़ को और होलकर को, तीनों अलग अलग हराया और तीनों के साथ में अलग अलग संधियां की। तो उसी दौरान जब ये अंग्रेज इनको हराने के लिए, युद्ध करने के लिए पीछे पीछे भाग रहे थे, तो जसवंत राव होलकर अपनी सेना लेकर भरतपुर आ गए और भरतपुर के जो शासक थे महाराजा रणजीत सिंह, उन्होंने अपने यहां पर इनको शरण दे दी। अंग्रेज अधिकारी लॉर्ड लेक उनका पीछा करते हुए पहुंचा और पांच बार अटैक किया, खूब गोले दागे, लेकिन वो भरतपुर को नहीं जीत सका। इसी के कारण इसको लोहागढ़ कहा गया। आ गई बात समझ में? तो बात ध्यान रखने वाली क्या है, आपसे पूछा जाएगा लोहागढ़ कब नाम पड़ा? दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध के बाद। किसने अटैक किया था? लॉर्ड लेक ने। कितनी बार अटैक किया था? पांच बार अटैक किया था। किसका पीछे कर रहे थे? जसवंत राव या यशवंत राव होलकर का। शरण किसने दी थी? महाराजा रणजीत सिंह ने। अब देखो एक जोरदार और बात बताता हूं, हालांकि महाराजा रणजीत सिंह ने ये अंग्रेजों ने जो अटैक किया था, तो इससे पहले महाराजा रणजीत सिंह ने अंग्रेजों के साथ में संधि कर ली थी 29 सितंबर 1803 को। राजस्थान की रियासतों ने संधियां की थी। एक तो 1803 की संधि हुई थी जो सहायक संधियां थी, एक 1817-18 की संधियां हुई थी जो आश्रित पार्थक्य की नीति वाली संधियां थी। मतलब यह है 1818 में जो संधि हुई थी, आश्रित पार्थक्य की नीति का मतलब यह हो गया कि अब अंग्रेज आपकी रियासत में अगर आप राजा हो तो आपके यहां पर एक सेना छोड़ देंगे, उस सेना का खर्चा आप उठा लो, खर्चा पानी दे दो। कोई अगर आप पर अटैक करता है तो अंग्रेज की सेना, और वहां जो सेना है जिसमें अंग्रेज वहां के लोकल लोगों को ही भर्ती किया करते थे, वो सेना अब उनसे लड़ने के लिए जाएगी। तो आप राजा हो तो आपसे भी संधि कर ली, दूसरा राजा उससे भी संधि कर ली, तीसरा राजा उससे भी संधि कर ली, तो कोई किसी से लड़ने जाता ही नहीं था। अंग्रेजों का खर्चा भी आप उठा रहे हो, अंग्रेजों की सेना को भी आप पाल रहे हो, अंग्रेज सेना भर्ती कर रहे हो उसका खर्चा भी आप दे रहे हो, कोई लड़ाई भी नहीं हो रही, अंग्रेजों की तरक्की होती जा रही है। तो वो 1818 में संधियां हुई थी। 1803 की मैं बात कर रहा हूं। क्या बात कर रहा हूं कि भरतपुर के महाराजा रणजीत सिंह ने 29 सितंबर 1803 को यह सहायक संधि कर ली थी। उसके बावजूद संधि करने के बाद भी जसवंत राव होलकर को अपने यहां पर शरण दे दी थी। मतलब शरण में आए हुए अपने व्यक्ति की वो शरण में आए हुए व्यक्ति की वो रक्षा कर रहे थे, जबकि संधि में तय हुआ था कि आपका दुश्मन हमारा दुश्मन, आपका मित्र हमारा मित्र। लेकिन उन्होंने जसवंत राव होलकर को अंग्रेजों को नहीं सौंपा। क्यों? कि भैया ये मेरे यहां पर शरण में आया हुआ है। ठीक उसी प्रकार से जैसे हमीरदेव चौहान ने, रणथंभौर के शासक हमीरदेव चौहान ने अपनी शरण में आए हुए व्यक्तियों को नहीं सौंपा था।
इन्होंने भी नहीं सौंपा, लेकिन जब बाद में फिर से कहा जसवंत राव होलकर ने कि आप संधि कर लीजिए इनसे, मैं भी, मुझे भी एक संधि पृथक से करनी पड़ेगी, वो राजघाट की फिर संधि करी थी अंग्रेजों ने जसवंत राव होलकर के साथ में, तो बाद में फिर से भरतपुर ने अंग्रेजों के साथ में संधि की थी। वापस विषय पर आ जाओ, कहाँ चल रहे थे हम? महाराजा सूरजमल पर। तो महाराजा सूरजमल ने लोहागढ़ बनाया था, भरतपुर का दुर्ग बनाया था 1733 में, तो उसका नाम लोहागढ़ कैसे पड़ा ये मैंने आपको बताया। इसके अलावा ध्यान करो, डीग के महलों का निर्माण किसने कराया था मैंने आपको बताया, महाराजा बदन सिंह ने, महाराजा सूरजमल के जो पिता थे उन्होंने कराया था। लेकिन डीग के जो जल महल हैं उनका निर्माण, ध्यान रखना, डीग के जल महल, जल महलों की नगरी कहा जाता है डीग को, जो भरतपुर में आता है, अभी नया जिला है, <clears throat> इन प्रोसेस है, मतलब अभी बना नहीं है। तो उन जल महलों का निर्माण महाराजा सूरजमल ने कराया था। इसके अलावा यहीं पर महाराजा सूरजमल ने दिल्ली पर जब अटैक किया था तो वहां से एक झूला उतार लाए थे जिस पर नूर जहां झूला करती थी, और वो उतार लाए, बोले अब आज से अपने टाबर झूलेंगे इस पे, और वहां पर डीग के जल महलों में, मतलब जी डीग के जो महल थे वहां पर उनको लगवा दिया था। एक चीज और ध्यान रखना, ये जो डीग के महल हैं यहीं पर एक बाग है जिसको नवलखा बाग कहा जाता है। आप चाहो तो नोट डाउन कर लेना इन बातों को। नवलखा नाम से राजस्थान में और भी बहुत सारी जगह हैं जो कई बार पूछी जाती हैं। जैसे आपसे पूछा जाएगा नवलखा झील तो बूंदी में, आपसे पूछा जाएगा नवलखा बावड़ी डूंगरपुर में, आपसे पूछा जाएगा नवलखा दुर्ग झालावाड़ में, आपसे पूछा जाएगा नवलखा महल उदयपुर में। उदयपुर में एक महल है, वैसे एक बाग है गुलाब बाग, उस गुलाब बाग में वो महल बना हुआ है, बहुत बड़ा है, लगभग 45-50 एकड़ में फैला हुआ है। तो नवलखा महल उदयपुर में, नवलखा दुर्ग झालावाड़ में, नवलखा झील बूंदी में, नवलखा बाग डीग में। इसके अलावा नवलखा बुर्ज, बुर्ज होते हैं ना पिलर, चित्तौड़ में, नवलखा मंदिर पाली में, नवलखा दरवाजा रणथंबोर में। तो ये फैक्ट कई बार पूछे जाते हैं। और आगे बढ़ते हैं, 1763 की बात करते हैं। महाराजा सूरजमल, वर्तमान उत्तर प्रदेश में एक जगह आती है हिंडन नदी, एक जगह है जहां पर हिंडन नदी है, और वहां पर कुछ अफगान सैनिक घात लगाए बैठे थे महाराजा सूरजमल की हत्या करने के लिए। रुहेलखंड एक जगह है जहां अफगान के जो लोग थे उनका शासन था। अफगानी जो आए हुए थे, रुहे उसका वहां का नवाब था नजीब खान, जो अफगानी था, इनका शासन था। महाराजा सूरजमल की हत्या करने के लिए जो हिंडन नदी है उसके आसपास में घात लगाए बैठे थे, और महाराजा सूरजमल जब वहां से निकल रहे थे तो घात लगाकर इन्होंने हत्या की और महाराजा सूरजमल का सिर काटकर नवाब के पास में भेज दिया। और 1763 ईस्वी में उस महान योद्धा जिन्होंने Bharatpur Riyasat का रेवेन्यू पौने दो करोड़ पहुंचा दिया, जिन्होंने जयपुर रियासत में सवाई ईश्वरी सिंह का साथ दिया, उसी के कारण माधो सिंह को आसानी से जीतने में सफलता प्राप्त नहीं हुई और जीतने के बाद भी मराठों को इस बात पर जोर दिया कि ईश्वरी सिंह को ही अगला शासक रहने दो, महाराजा सूरजमल के कारण। इसके अलावा महाराजा सूरजमल जिन्होंने कृषि कार्यों में सुधार किया, महाराजा सूरजमल जिन्होंने योग्यता आधारित भर्ती करना शुरू किया कि अगर आप योग्य हो तो आपको प्रशासनिक पदों पर नियुक्त किया जाएगा। महाराजा सूरजमल की मृत्यु, हत्या कर दी। इनसे रिलेटेड एक और बात ध्यान रखना, इनके दरबारी थे मंगल सिंह रावत, जिनके द्वारा लिखा गया है सुजान संवत विलास महाराजा सूरजमल पर। महाराजा सूरजमल को सुजान लिखा गया है उसमें, सुजान यानी महाराजा सूरजमल। अब इनसे आगे के कुछ और शासक बसते हैं, वैसे जवाहर सिंह हैं, इसके अलावा कृष्ण सिंह हैं, जिनमें देशभक्ति कूट कूट कर भरी हुई थी। उन्होंने तो अपने शासनकाल के दौरान ही स्वायत्त शासी संस्थाओं की स्थापना कर दी थी। 1927 में एक बहुत बड़ा हिंदी सम्मेलन करा दिया था। स्वदेश, हर चीज स्वदेशी से प्रेरित थे, अपना देश, अपनी भाषा, हिंदी को बढ़ावा दिया करते थे, उनकी भी बात करनी है। और इसके अलावा ब्रजेंद्र सिंह, उनकी भी बात करनी है, जो Bharatpur Riyasat के अंतिम शासक थे। अभी शायद वीडियो बहुत लंबा हो गया होगा, ये देखते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।